नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर रुमेंद कुमार कंसल्टेंट पीडियाटीशन और आज अपने इस वीडियो में ब्रेस्पीडिंग के पोजिशनिंग के बारे में बात करना जा रहा हूं जी हां जैसा कि आप जानते हैं कि ब्रेस्पीडिंग यानि अस्तनपान नवजात सिशू के लिए संपूर नहार है और इसमें पोजिशन ऑफ मदर और पोजिशन ऑफ बेबी का भी विशेश खयाल रखना है इसमें एक चीज का ध्यान रखना है कि मा का जो बैक है वो फूली सपोर्टेड होना चाहिए ताकि वो उसका वजन बच्चे पढ़ना ही परे दूसरा है पोजिशन ऑफ दा बेबी तो पर पोजिशन ऑफ दा बेबी हम एक नेमुनिक से याद रख सकते हैं इसमें पहला है सीधा तो बेबी, हेड, नेक, बोडी शुद बी इन बोलाइं और देर सुद नोट बी अने ट्विस्टिं इन नेक बाद परे दूसरा है झाणिट, नेक, डी शुद प्राउर जाएं प्राइल है व्यार ख दूसरा नेक, बोडी बोलाइं और दा रोली प्रत दूसरा है सहारा, थ व्यारि अनने नेक, उस पतिता है विसमें है घ्या शुद विवाल्ट बेबी shouldn't hang on the breast.早प Yeah. The only should be at the level of the nipple. So noise for nipple. Both to be at the same level. So these are the four points for Peter positioning of a baby who is going to be breastfed. We all know that exclusive breastfeeding should be continued for six months, followed by अब प्रही हो जब आजके हागा आज को बम्लिम्टर जब एक एंद फिर विर्थ मेर्फ बिदेगीं अ एंद एली टाट विप रिंध अन श्याम झाट अ इंड खाट ट्राट जाट आट झाट आट जबा सुट्ट। त्क,ट् हुए।